दूसरा आपने देखा वोगा सरकार में एक परेंपवडा बढली है। पहले आपने हाँ आउटपुट को ही एक प्रकार से काम माना जाताथा। इतना बजेट आया वो बजेट यहां गया उसमें से इतना उधर गया उसमें से उतना उधर गया मतलब कि बजेट खर्च हुआ आउटपुट को ही हमारे यहां एक प्रकार से एच्विमेंट माला जाता था आपने देखा होगा कि 2014 के बाद हमने सरकार का आउटकम बजेट भी देना शुरू करिया बजेट के साथ आउटकम का रिपोर्ट देना शुरू किया और आउटकम के खारण qualitative change बहुत बड़ा आया है हम भी अपने blog में देखें कि मैं जिस योजना के लिए पैसे लगा रहा हूँ मैं जिस योजना के लिए समय लगा रहा हूँ जिस योजना के लिए मेरे इतने अफसर काम में लगे हुए है कोई आउटकम मिलता है कभी नहीं मिलता है और हमने उस आउटकम को पाने गली क्या करना चाहिए सात्यों जितना महत्व कुछ लोगों को लगता है पैसे होंगे तो काम होगा आप विश्वास किजिये सात्यों मेरा बहुत लंबा अनुभव है सरकार चलाना इतना लंबा अनुभव बहुत कम लोगों को मिलता है जो मुझे मिला है और मैं अनुभव से कहता हूँ कि सिर्फ बजेट के कारण ही बड़लाव आता है सान नहीं है अगर हम साउसाधनों का आप्टिमम यूटिलाइजेशन और दूसरा कन्वर्जन्स इसको अगर हम ध्यान दे तो हम ब्लॉग के डेवलपमेंट के लिए एक नए पैसा नए आने के बिना भी उस काम को कर सकते हैं अब जैसे माल लीजे मन्रेगा का काम चल रहा है लेकिन क्या मैंने प्लान किया है क्या को मन्रे का काम बही होगा जो मेरे डेवलपमेंट की डिजाइन के साथ जुड़ेगा मैं मन्रे का काम बही करूँगा ताकि मुझे जो रोड की मिट्टी डालनी है उसी रोड की मिट्टी डिवाद हूँगा तो मैरे रोड का अधा काम तो होई जाएगा कन्वर्जन्स हो गया याने जो कन्वर्जन्स करते हैं पानी है माल लीजे कुछ इलाके हैं जहां पानी की दिक्कत है और आपका साल में तीन-चार महिना उस पानी के लिए ही मसकत करनी पड़ती है लेकिन आपने अगर मंदरगा में ताई किया कि उस इलाके में सबसे ज़्यादा तालाब बनाने सबसे ज़्यादा पानी स्टोरेज करना है मिशन मोड में काम करना है तो आपको अगले साल जो चार महिना सिर्फ पानी के लिए 10-25 गाओं के पीछे बिगड़ते हैं बंदो जाएंगे आपकी शक्ती बच जाएगी कन्वर्जंस बहुत बड़ी ताकत रखता है और मैं मानता हूँ कि गुड गवर्नस की पहली शर्त यही है कि हम सांसांधनों का अप्टिमम म्यूटिलाजेशन करे दूसरा एक अनुभाव आया है और मैं अपने अनुभाव से कहता हूँ होता क्या है और छ्वाबा भी कहें टीचर भी क्लास में अगर इंस्पेक्शन आने वाला है तो जो अच्छे होनहार स्टूडन्ट होते है उनको थोड़ा टिप देता है और वो कहते हैं जब इंस्पेक्शन में कोई सवाल पूछे तुम हाथ तुरंत उपर कर देना यह मैं टीचरों वाला जानता हूँ बस वाबा भी कहें उसको जब रव जबाना है तो एक अच्छा लड़का हाथ उपर कर देगा कहने का मेरा तात्पर यह है कि हम सभाव से जहां इमिजेट रिजल मिलता है उसमें इन्वेस ज्यादा करते है अगर मुझे सरकार में मानो भारत सरकार में मुझे टार्गेट पुरा करना है और मुझे लगता है यह छे राज्य है यार उनको कहेंगे तो हो जाएगा तो मैं उन छे राज्यों पर हिज्यान केंदित करता हूँ बाकी बारा राज्य जिसको जरूरस है लेकिन चूंकि उनका परफॉर्म पूबर है तो मैं वो संसाधन उदर जाने नहीं देता और मैं एक मिठी चाय में और दो चमचीनी डाल देता हूँ होता क्या है कि जो डेवलप हो चुके हैं जो परफॉर्म कर रहे हैं उनको इतना अधिक मिल जाता है कि वो संसाधनों का बेस्टेज होता है अब देखिए आपके घर में एक जमाना था जब मैं पढ़ता था मेरे तो नसीब में वो नहीं था लेकिन मेरे साथियों को उनके मामी पापा कहते थे कि तुम अगर दस्वी में इतना नमर लाओगे तो तुझे गड़ी लाकर करेंगे तुम ट्वैल्थ में इतना लाओगे तो गड़ी बैट करेंगे मेरे समय में ऐसा था आज किसी भी घर के कौने में हाट डालो तिन चार गड़ी ऐसे ही मिल जाती है कुछ गड़ी तो ऐसी होगी उनको छे मेने तक हाथ नहीं लगाया होगा लेकिन एक गरीब के घर में एक घड़ी होगी तो वो घड़ी 365 दिन लगायेगा और समाल करके रखेगा संसाधन जहां पड़ा हुआ है वहाँ एक्स्ट्रा देने से वेस्टेज है जहां जरुरत देने से उसका अतिरित उप्योग होता है और इसलिए मैं मानता हूँ का हमारे संसाधनों का इक्वल डिस्ट्रिबिशन और जहां नीड़ बेज है वहाँ विशेश तोर पर डिस्ट्रिबिशन यह आदत हम डालेंगे तो उनको एक ताकत मिलेगी